वेरी गुड मॉर्निंग गाइस, स्वागत करता हूं मैं आपके अपने चैनल Hatkepredictor में। आज हम बात करने वाले हैं Finnish Premier League GHG versus HCC के बीच में जो मुकाबला होने वाला है। ये मुकाबला 2 अगस्त को होने वाला है और उसी पिच पे होगा जहाँ पे सारा फिनिश का मैचेस खेला जा रहा है, केरावा नेशनल ग्राउंड पे। यहाँ की वेदर रिपोर्ट की अगर आज की बात करूँ तो बारिश का कोई भी चांसेस नहीं है, क्लाउडी रहेगा। और पिच रिपोर्ट की बात करूं तो बैलेंस कॉम्बिनेशन है, सपोर्ट दोनों को मिलेगा, बॉलर और बैट्समैन को, यानी कि फास्ट बॉलर और स्पिनर दोनों को मिलेगा। और बाउंड्रीज यहाँ पे थोड़ा शॉर्ट कर दी गई है। सारा वीडियो देख लें, आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल्स आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा और कौन कौन सा प्लेयर उतना इंपॉर्टेंट आपको नहीं रहेगा। फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम पे जुड़ जाइए अगर आप जुड़े नहीं है तो, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और टेलीग्राम पे भी जुड़ जाएं। ये हमारा कुछ टेलीग्राम का चैनल का नाम है Hatkepredictor Dream11 teams के नाम से। यहाँ पे आपको सारा player stats, important player, grand league pick सारा कुछ आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा। जैसे कि कल मैंने ऐसे प्रेडिक्ट किया था कि अपने आप से प्रेडिक्ट किया था James Vince part time bowling कर सकता, मैंने इसको पिक भी किया था। यानी फर्स्ट मैच में मैंने इसको ड्रॉप किया था, फर्स्ट मैच में मैंने लिया नहीं था और सेकंड मैच में मैंने पिक किया था। वही रीज़न था मेरा पिक करने का। और अगर बात करूँ तो आईपीएल या सीपीएल में हमारे चैनल पे एक गिव अवे होने वाला है Dream11 पे। ये सिर्फ हमारे फैमिली मेम्बर्स के लिए रहेगा, यानी कि जो भी हमारे टेलीग्राम चैनल पे रहेगा उनके लिए एक फ्री गिव अवे होने वाला है सीपीएल में या आईपीएल में। तो यहाँ पे टोटल मैचेस की अगर बात करूँ तो 47 मैच ख़त्म हो गया, ये 48 मैच 48 मैच रहेगा। यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करने वाले टीम का चांस जीतने का चांसेस थोड़ा ज़्यादा रहता है, मगर पिछले कुछ मैचों से चेसिंग टीम यहाँ पे डोमिनेटिंग रही है। चेसिंग टीम भी यहाँ पे अच्छा खासा चेस कर रही है और जीत रही है। GHG की अगर बात करूँ तो दो मैचेस फ़ैन कोड में आपको नहीं मिलेगा अगर आप फ़ैन कोड प्रीफर कर रहे हो तो। एक तो है HCC के अगेंस्ट ही खेला था सेवनटीन जून को, जहाँ पे GHG ने जीता था। दूसरा VCC के अगेंस्ट खेला था GHG ने, जो कि हारा था। और ये HCC की अगर बात करूँ तो इनका भी दो मैचेस का अपडेट आपको फ़ैन कोड पे नहीं मिलेगा। एक GHG के अगेंस्ट जो आपको पहले बता दिया था, और एक GHC के अगेंस्ट जहाँ पे HCC ने भी हारा था वहाँ पे। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो 189 फॉर 7 है, HCC ने किया था बैटिंग फर्स्ट करते हुए FPC के against. Lowest score 70 for 10 BTC का था SK के अगेंस्ट। इनका ये कुछ रिसेंट फॉर्म है, ये देखेंगे तो आप लास्ट मैच दोनों टीम यहाँ से जीत कर आ रही है, यानी कि दोनों स्ट्रॉन्ग कंटेंडर है। तो दोनों स्ट्रॉन्ग कंटेंडर रहेगी तो हमें एक बैलेंस टीम बनाना पड़ेगा। 7-4 कॉम्बिनेशन तो हम जा नहीं सकते, तो इसीलिए बैलेंस टीम बनाना पड़ेगा। ये कुछ इनका पॉइंट्स टेबल है, आप इसको पॉज करके रेफर कर सकते हो।
लास्ट लास्ट अगर हेड टू हेड की बात करूँ तो जो मैंने कहा था आपको फ़ैन कोड पे ये अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ पे HCC ने बैटिंग फर्स्ट करते हुए 155 स्कोर किया था, ऑल आउट हो गई थी। GHG ने 158 पे 4, यानी कि 158 इन्होंने स्कोर कर दिया सिर्फ चार विकेट के नुकसान पे और इस मैच को जीत लिया था। और यहाँ पे कुछ परफॉर्मेंस की बात करें उस मैच में तो गुलाम अब्बास भट्ट छः रन प्लस एक विकेट, सपन मेहता 25 रन किए थे जो कि उसके बाद खेले नहीं बहुत सारा मैचेस, अगर खेलते हैं तो ज़रूर पिक करेंगे। जाहिदुल्लाह कमाल 25 रन पे एक विकेट, यहाँ पे ये विकेट कीपिंग कमाल है, जेड कमाल जो यहाँ पे दिया है ये विकेट कीपर है। उस मैच में अनिकेत पुष्टे ने विकेट कीपिंग की थी तो जाहिदुल्लाह कमाल ने एक या दो ओवर की बॉलिंग की थी तो उन्होंने एक विकेट भी निकाला था। अब्दुल अहद कुरैशी तेईस रन एक विकेट, अनिकेत पुष्टे तीस रन, मनीष चौहान एक विकेट। और GHG की अगर बात करूँ तो पंकज सहारन तीस रन किए थे, बॉलिंग नहीं किए। अरसलान गोंदल थर्टी वन स्कोर किए थे, उसके बाद ये खेले नहीं, शायद इस मैच में खेल सकते हैं। शाहिद गोंदल ने यहाँ पे पचास किया था और उसके बाद इनका कोई परफॉर्मेंस नहीं रहा। गवास ने दो रन प्लस दो विकेट, शहजाद तीन विकेट, जेजान लतीफ़, अतीउर रहमान और यूसुफ जाई को एक एक विकेट मिला था। अगर GHG की बात करूँ, जिम हेलसिंकी जिम खाना की अगर बात करूँ तो इन्होंने 11 मैचेस में छः जीते हैं, चार हारे हैं, एक नो रिजल्ट रहा है। इनका बैटिंग ऑर्डर ऑलमोस्ट कंफर्म है, 90 परसेंट चांसेस है कि पंकज सहारन और सैफुर रहमान ओपन करेंगे। पंकज सहारन का ये कुछ स्टैट्स है। लास्ट मैच में इन्होंने पंद्रह रन किए थे और डेथ में बॉलिंग की थी एक ओवर और उसमें विकेट भी निकाल लिया था। और उससे पहले का अगर इनका स्टैट्स देखेंगे तो नौ रन पे दो विकेट, तीस रन, सात रन पे एक विकेट, छः run, thirty one run, forty two पे ज़ीरो विकेट, दो रन, पंद्रह रन, एक विकेट। सैफुर रहमान, उसके बाद आते हैं सैफुर रहमान। ये शुरू में खेले नहीं थे, बाद में 54, 35, 64 किया, उसके बाद तो दो मैच में फ्लॉप गए थे, फिर लास्ट मैच में 54 स्कोर किया, जहाँ पे हमने प्रेडिक्ट भी किया था अपने टेलीग्राम। इनका जब लास्ट मैच चल रहा था तो हमने प्रेडिक्ट भी किया था कि सैफुर रहमान यहाँ पे वॉच आउट रहेंगे, कर सकते हैं। और पंकज सहारन का भी प्रेडिक्ट किया था कि दो ओवर कर सकते हैं, मगर दो ओवर नहीं किए, एक ओवर किए थे। तो ये मैच तो ये मैच में भी थोड़ा देख के चले। सैफुर रहमान आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं ग्रैंड लीग में या मिनी ग्रैंड लीग में, इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन के तौर पे लेकर जाइए। यहाँ पे भी फिफ्टी प्लस करने का चांसेस मुझे लग रहा है। संदीप बरार संदीप बरार की अगर बात करूँ तो ये उतना कुछ परफॉर्मेंस कर नहीं रहे, तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। उमेर अख्तर लास्ट मैच में खेले थे, बैटिंग कर रहे हैं, बॉलिंग तो कर ही नहीं रहे हैं और हमें बॉलिंग डिपार्टमेंट में ड्रीम इलेवन में दिया गया है। यस गोंदल यानी शाहिद गोंदल सात रन इस इन्हीं टीम के ऊपर अगेंस्ट में पचास फिफ्टी किया था।
और उसके बाद तीन छः ज़ीरो छः ग्यारह ज़ीरो चार चार तो उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। अगर खेलते हैं तो देखते हैं कोई दूसरा ऑप्शन नहीं मिलेगा तो इनको मैंडेटरी पिक करना पड़ेगा। उसके बाद आते हैं ये जलील। ये जलील का परसेंटेज काफ़ी हाई है, मगर इनको बॉलिंग उतना मिल नहीं रहा है। अगर फर्स्ट बॉलिंग आता है तो प्रीफर कर सकते हैं क्योंकि डेथ में बॉलिंग करते हैं। सेकंड बॉलिंग में उतना ज़्यादा प्रेफरेंस का इनको ऑप्शन मैं नहीं दूंगा। ये देखते हैं टॉस और लाइनअप्स के बाद कि कितना बॉलर है कि बॉलिंग कर सकते हैं या नहीं। उसके बाद है मोहम्मद गवास, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग हो। मोहम्मद गवास, ये इनका अगर स्टैट्स की बात करूं तो थर्टी फाइव प्लस तीन विकेट, ज़ीरो, दो विकेट, चार विकेट, ज़ीरो, एक विकेट, दो रन किया था ज़ीरो विकेट, नौ रन किया चार विकेट, दस रन किया तीन विकेट। और उसके बाद है यूसुफ जाई। भाई यूसुफ जाई की अगर बात करूँ तो शुरू में खेला नहीं था, जिस जिस मैच में अगर खेले हैं नौ plus zero wicket, zero plus एक विकेट, थर्टी टू स्कोर किया, एक विकेट, दो रन एक विकेट, नौ रन एक विकेट, और लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं की। अब पता नहीं क्यों बॉलिंग नहीं की थी लास्ट मैच में, और इस मैच में भी अगर खेलेंगे तो उतना कंफर्म नहीं है कि बॉलिंग मिलेगा या नहीं मिलेगा। उसके बाद अगर बात करूँ तो फैसल शहजाद की, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे फैसल शहजाद। इनका अगर स्टैट्स की बात करें तो एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, ज़ीरो विकेट, दो, आठ रन, ज़ीरो विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट। तो हर मैच में ये और मोहम्मद गवास दोनों दो या तीन विकेट निकालते ही निकालते हैं। तो ये कैप्टन या वाइस कैप्टन की पिक के लिए भी बहुत अच्छे हैं। और उसके बाद आता है जावेद जान। जावेद जान को अगर बॉलिंग मिलती है तो एक विकेट तो ज़रूर निकाल के देंगे। एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट, यहाँ पे नहीं लिया था दो मैच में, फिर एक विकेट, एक विकेट। अती रहमान की अगर बात करूँ, अती रहमान की अगर बात करेंगे तो अती रहमान सारे मैचेस में चार चार ओवर ऑलमोस्ट डाल रहे हैं। किसी एक एक मैच में तीन तीन ओवर डाला है, मगर चार ओवर पूरा करते हैं। तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, ज़ीरो, ज़ीरो, यहाँ पे गुच्छे में निकाला था छः विकेट, फिर ज़ीरो, फिर एक विकेट। तो उसके बाद अगर इनके बेंच की प्लेयर्स की बात करूँ जो लास्ट मैच में नहीं खेले थे, अली मसूद अगर खेलते हैं तो ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट है, बॉलिंग उतना नहीं करेंगे लेकिन बैट्समैन अच्छे हैं, ओपन कर सकते हैं। बिलाल मसूद अभी रिसेंट ऐड हुए हैं ड्रीम इलेवन में, सेकेंड लास्ट मैच इन्होंने खेला था, सात रन एक विकेट। उससे पहले बॉलिंग भी की थी मगर विकेट नहीं मिला, सोलह run zero wicket. Death bowlers की अगर बात करूं तो फैसल शहजाद, अती रहमान, जावेद जान और ए जलील, इनमें से कोई दो कर सकता है। मेरे हिसाब से फैसल शहजाद और जलील कर सकते हैं। अती रहमान स्टार्टिंग में करके निकल जाएंगे, जावेद जान आपको मिडल में करते दिखेंगे और फैसल शहजाद और ए जलील आपको डेथ में दिख जाएंगे। अगर इनकी बॉलिंग की बात करूं तो आप यहां पे पॉज करके चेक कर सकते हो कि कौन कौन सा बॉलर ऑलमोस्ट कितने ओवर कर रहा है। Gawas important, Shahzad important, Javed Jan important, Ati Rahman important, जो कि चार चार ओवर कंफर्म इन्होंने डाल रहे हैं। और ये जलील और यूसुफ जाई, पी सहारन, ये आपस में बांट लेंगे कि कितना कितना ओवर करना है।
और इनकी टीम से बेस्ट कैप्टनसी की बात करूँ तो यम गवास स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग के लिए अच्छे ऑप्शन रहेंगे। फैसल शहजाद ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छे ऑप्शन है। सैफुर रहमान ग्रैंड लीग के लिए। पी सहारन डिसेंट ऑप्शन है, स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो या फिर मिनी ग्रैंड लीग में इनको वाइस कैप्टन के तौर पे लेकर जा सकते हो। ये जलील को मैं स्मॉल लीग में प्रेफर नहीं करूँगा, सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए प्रेफर कर, कर रहा हूँ इस मैच के लिए। अगर HCC की बात करूँ हेलसिंकी क्रिकेट क्लब की, तो लास्ट के ग्यारह मैचेस में पाँच जीते हैं, चार हारे हैं, दोनों रिजल्ट रहा है। बैटिंग ऑर्डर इनका फिक्स नहीं रहता है। गुलाम अब्बास भट्ट के साथ लास्ट मैच में अहद कुरैशी ने ओपन किया था, अनिकेत पुष्टे भी कर सकते हैं ओपनिंग, अभी तक किया नहीं है, मगर इस मैच में मुझे लग रहा है कि अहद कुरैशी अगर नहीं करेंगे तो अनिकेत पुष्टे ओपन कर सकते हैं। ये गुलाम बस का रिकॉर्ड है, फोर्टी पे फोर्टी रन एक विकेट, बारह रन तीन विकेट, छः रन एक विकेट, चौदह रन ज़ीरो विकेट, तीस रन ज़ीरो, चार रन दो विकेट और लास्ट मैच में फिफ्टी एट स्कोर किया था मगर विकेट नहीं मिला। अहद कुरैशी लास्ट मैच में फोर्टी वन स्कोर किया था, एक विकेट ओपन किए थे। उससे पहले फिफ्टी एट प्लस एक wicket, thirty one plus zero wicket, thirty eight plus one wicket, बीस रन, तेईस रन प्लस एक विकेट, नौ रन, आठ run plus zero wicket. Aniket Pushte पहले बॉलिंग नहीं कर रहे थे, लेकिन अभी तो बॉलिंग भी कर रहे हैं रेगुलर, दो ओवर या तीन ओवर इन्हें ये डाल सकते हैं। लास्ट मैच में दो विकेट लिया, उससे पहले दो विकेट लिया, उससे पहले जब बॉलिंग की थी तो एक विकेट लिया। यहाँ पे बॉलिंग नहीं की थी, बॉलिंग नहीं की। अफाद अफान बिन ज़फ़र की बात करूँ तो ये खेले नहीं थे, लास्ट मैच में ही खेले थे, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं। इनका स्टैट्स मैं बाद में आपको शेयर कर दूंगा टेलीग्राम पे। जाहिदुल्लाह कमल ये विकेट कीपर हैं, इनका भी कुछ थोड़ा स्टैट्स अच्छा है, थोड़ा बहुत स्कोर कर लेते हैं। अगर फर्स्ट बैटिंग आता है तो ग्रैंड लीग में इनको प्रेफर कर सकते हैं। उसके बाद ज़कीउल्लाह कमाल है। ज़कीउल्लाह कमाल अगर बॉलिंग करते हैं या खेलते हैं तो ये विकेट लेने के प्लेयर हैं, लेकिन इस मैच में चार ऑलराउंडर ही लेना है तो ज़कीउल्लाह कमाल को प्रेफर नहीं कर पा रहे हैं स्मॉल लीग में। ग्रैंड लीग में आप ज़रूर ट्राई करें। लास्ट मैच में भी एक विकेट लिया था, उससे पहले छः रन किया था, बॉलिंग नहीं की। अब बीच में यहाँ पे खेला नहीं था एक मैच, सॉरी वो अपडेट करना भूल गया था, खेले नहीं थे एक मैच। और उसके बाद है एम चौहान, मनीष चौहान, चार चार ओवर बॉलिंग कर रहे हैं लेकिन ये विकेट नहीं निकाल रहे हैं, लेकिन बहुत अच्छे प्लेयर हैं, कभी भी चल सकते हैं। नीलंचरी का उतना कुछ स्टैट्स नहीं है, हाँ कुछ अच्छा खासा स्टैट्स नहीं है कि बात के बात की जाए नीलंचरी के बारे में। अब्दुल वाहिद कुरैशी, ये लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं किए थे, उतना रेगुलर बॉलिंग भी नहीं कर रहे हैं और उतने इंपॉर्टेंट पिक भी नहीं रहेंगे हमारे लिए इस मैच के लिए। अदनान सैयद पूरे वो मैच में चार चार ओवर डाल रहे हैं लेकिन विकेट नहीं मिल रहा है इनको। वो सादिकी इनका कुछ कंफर्म नहीं है भाई, कुछ बता नहीं सकता कि खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, क्योंकि एक मैच खेलते हैं एक मैच बढ़ जाते हैं, एक मैच खेलते हैं एक मैच बढ़ जाते हैं। तो शुरू में खेला नहीं था, जब खेला तो एक विकेट दो विकेट एक विकेट, उसके बाद कुछ विकेट ही नहीं निकाला। तो ये भी उतने हमारे लिए उतने इम्पोर्टेंट नहीं है।
डेथ बॉलर्स की अगर बात करूं तो आहद कुरैशी कर सकते हैं, लास्ट मैच में इन्होंने किया था, अनिकेत पुष्टे या गुलाम अब्बास भट्ट, ये तीन में से कोई दो कर सकते हैं। यहाँ पे अगर बेस्ट कैप्टनसी की बात करें तो Ghulam Abbas Bhatt preferred in small league और ग्रैंड लीग दोनों में प्रेफर कर सकते हैं। अहद कुरैशी स्पेशल प्लेयर है मेरे लिए आज के इस मैच में, ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करें दो या तीन टीम में। अनिकेत पुष्टे मिनी ग्रैंड लीग के लिए या ग्रैंड लीग के लिए डिसेंट ऑप्शन है। मनीष चौहान ये भी मेरे लिए स्पेशल है, कुछ भी कर सकते हैं, कुछ बड़ा कर सकते हैं इस मैच में। ये इनका बॉलिंग डिटेल्स है, आप पॉज करके स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हैं कि कौन कौन कितने कितने ओवर कर रहा है। सिर्फ मैं इंपॉर्टेंट आपको बता देता हूँ, गुलाम अब्बास भट्ट, अब्दुल अहद कुरैशी, अनिकेत पुष्टे, मनीष चौहान। अगर इनकी इन दोनों टीम तो ये स्टैट्स देख लीजिए, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। Abdul Ahad Qureshi third highest run scorer है, आठ मैच 228 रन, एवरेज 28 का, हाईएस्ट 58 का और चार विकेट भी निकाले हैं। Saifur Rahman fifth highest run scorer है, छः मैच 222 रन, 37 का एवरेज, हाईएस्ट 64। Aniket Pushte six highest run scorer है, आठ मैच 195 रन, 24.38 का एवरेज, हाईएस्ट 51, विकेट्स पाँच। Pankaj Saharan eighth highest run scorer है, नौ मैच 176 रन, 22 का एवरेज, हाईएस्ट 42, विकेट्स छः। गुलाम अब्बास भट्ट की अगर बात करूं तो इलेवन हाईएस्ट रन स्कोरर है, क्योंकि मैचेस कम खेला है भाई, सात ही मैच खेला है। 167 रन, 23 का एवरेज है, हाईएस्ट 58, सात, सात विकेट भी निकाला हुआ है। Faisal Shahzad fourth highest wicket taker है, Mohammad Ghawas fifth highest wicket taker. Faisal Shahzad 10 match में 16 विकेट, मोहम्मद शहजाद 9 मैच में 15 विकेट। अतीउर रहमान ने भी 9 मैच में 13 विकेट निकाला हुआ है। तो कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स की बात करूँ तो दोनों टीम स्ट्रांग है, तो बैलेंस कॉम्बिनेशन बना के चलेंगे। HCC का थोड़ा चांसेस ज़्यादा लग रहा है मुझे जीतने का, क्योंकि GHG का बैटिंग लाइनअप वीक है। अगर ग्रैंड लीग की नॉर्मल पिक्स की बात करूं तो अगर एस मेहता खेलते हैं तो लेकर चलेंगे, अरसलान गोंदल भी अगर खेलते हैं तो लेकर चलेंगे, जेड कमाल अच्छे रहेंगे, मनीष चौहान, अली मसूद अगर खेलते हैं, बिलाल मसूद भी अगर खेलते हैं तो। ये भाटिया भी खेले नहीं है, अगर खेलते हैं तो अच्छे हैं। ग्रैंड लीग के लिए आप यू अख्तर को भी प्रेफर कर सकते हो। अगर ग्रैंड लीग में कैप्टन या वाइस कैप्टन की मैं बात करूं तो अनिकेत पुष्टे, सैफुर रहमान, आहद कुरैशी, मनीष चौहान, इनको आप ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में कैप्टन से। और ये हमारी डेमो टीम रहेगी जिसको हमने पिक किया हुआ है। ये चेंजेस हो सकता है टॉस या लाइनअप्स आने के बाद, किसको निकालना है किसको लेना है, चेंजेस यहाँ पे हो सकता है। तो यहाँ से हमने लिया हुआ है अनिकेत पुष्टे, ए वाहिद कुरैशी, एस गोंदल, सैफुर रहमान, गुलाम अब्बास भट्ट, आहद कुरैशी, जलील सहारन। यहाँ पे मैंने वो सादिकी को रखा हुआ है, लेकिन ये चेंज हो सकते हैं, एफ शहजाद, एम गवास। अगर आप टेलीग्राम पे जुड़े नहीं हैं तो टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम में आपको फाइनल अपडेट मिलता रहेगा, सारा कुछ जो भी अपडेट रहेगा आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि इम्प्रूवमेंट्स क्या करना है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।